और इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए जुड़ गए हैं मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल। अब तक जो आंकड़े चुनाव आयोग की तरफ से सामने आए हैं, काफी धीमी वोटिंग हो रही है और पिछली बार के अगर हम आंकड़े देखें तो काफी कम है ये वोटिंग। आपको लगता है कि दिल्ली के इस चुनाव में इससे कोई असर होगा?
मैं दिल्ली की सभी जनता से अपील करना चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट डालने के लिए निकलिए। आपका वोट में बहुत बड़ी ताकत है। पिछली बार आपने अपना वोट दे के दिल्ली में बिजली 24 घंटे कर ली थी। आपने अपना वोट दे के अपने स्कूल अच्छे कर लिए थे, अपने अस्पताल अच्छे कर लिए थे। आपने अपना वोट दे के सड़कें ठीक कर ली थी। आपके वोट में बहुत ज़्यादा ताकत है। आपका वोट मुल्क बदल सकता है, दिल्ली बदल सकता है, दिल्ली का विकास कर सकता है। और ख़ासतर मैं महिलाओं से अपील करना चाहूँगा कि आ, कई बार महिलाएँ घर के काम में व्यस्त होके बाहर नहीं निकलती हैं। आप ज़रूर वोट डालने के लिए जाइएगा और अंत पंत में घर तो आपको ही चलाना पड़ता है। बच्चों की फ़ीस आपको भरनी पड़ती है, बिजली के बिल आपको भरने पड़ते हैं, पानी का बिल आपको भरना पड़ता है। आपको पता है कितनी महँगाई हो गई है, कितनी मुश्किल होती है। तो आप भी वोट देने जाना, अपने घर के पुरुषों को भी वोट ले दे डालने लेके जाना और अपने पुरुषों को बता देना कि किस पार्टी को वोट देना है। जो घर चलाने में मदद करती है पार्टी, वही मुल्क को भी आगे ले जा सकती है पार्टी, वही दिल्ली को भी आगे ले जा सकती है पार्टी। तो अपने सारे घर के पुरुषों को भी बता देना कि किसको वोट देना है।
जी।
और दूसरा, जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, आप लोग पिछले तीन चार साल पहले ही स्कूल से निकले हो, तो स्कूल अच्छे हो गए ना आपके, बहुत सारे सारे बढ़िया हो गई ना पढ़ाई।
हम्म।
तो ऐसी पार्टी को वोट देना जो देश में शिक्षा का विकास कर रही है। शिक्षा आगे बढ़ेगी तभी तो मुल्क का विकास होगा और सब लोग वोट डालने जाना।
महिलाओं को लेकर जो आपने अपील की उस पर भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं स्मृति ईरानी, उन्होंने ट्वीट किया है, सवाल खड़े कर रही हैं।
क्या कह रही है?
उन्होंने ट्वीट किया महिलाओं को लेकर आप कह रहे हैं कि पुरुषों से बातचीत कीजिए, तो उनका जो
मैं तो ये कह रहा हूँ पुरुषों को बताओ कि किसको वोट दें।
हम्म। आपको लगता है कि दिल्ली में जिस तरह से स्थिति फिलहाल बनी हुई है, पिछली बार सड़सठ सीटें आम आदमी पार्टी को मिली, वोट परसेंट काफ़ी ज़्यादा था, धीमा होने की वजह से शाम तक स्थिति बदल सकती है?
आ, मैं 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 भी इसको लेके चिंतित हूँ कि धीमा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मैं अपील करना चाहता हूँ, आप भी अपने चैनल के ज़रिए लोगों से कहिए कि घर से निकलें।
हम्म। आपका बूथ मैनेजमेंट कैसा चल रहा है, क्या जानकारी आपको मिल रही है?
लोग आ रहे हैं, निकल रहे हैं और काफ़ी चारों तरफ लंबी लंबी लाइनें भी हैं।
हम्म। हम्म।
और मैं लोगों से फिर अपील करना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ बता रहे हैं कि क्यूआर कोड जो पहली बार इम्प्लीमेंट किया गया वहाँ थोड़ा ज़्यादा स्लो हो गया है, नया सिस्टम है शायद इस वजह से।
हम्म। साथ ही साथ एक ट्वीट भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी की तरफ से किया गया। कल आप हनुमान मंदिर भी गए थे, क्या कहेंगे इसे लेकर?
क्या क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने एक वीडियो ट्वीट किया है जिसमें आपकी एक पुराना तस्वीर है जहां पर आप मंदिर जा रहे हैं।
तो मैं <coughs> मैं समझ नहीं पा रहा कि कुछ दिन पहले एक मैं चैनल पे गया था, उस चैनल वालों ने कहा जी आपको हनुमान चालीसा आता है?
हम्म।
मैंने कहा आता है।
हम्म।
तो उन्होंने कहा सुना दीजिए। मैंने बड़े श्रद्धापूर्वक हनुमान चालीसा वहाँ पे सुना दिया। तब से पीछे पड़े हुए bjp वाले, मुझे गालियाँ दे रहे हैं, हनुमान जी का मजाक उड़ा रहे हैं, हनुमान चालीसा का मजाक उड़ा रहे हैं। इस ये तो ठीक बात नहीं है। कल मैं हनुमान मंदिर गया था तो उसका मजाक उड़ा रहे हैं, कह रहे हैं केजरीवाल ने हनुमान जी को अशुद्ध कर दिया, मंदिर को अशुद्ध कर दिया, मंदिर को धोना पड़ा।
हम्म।
ये इस तरह की राजनीति तो सही नहीं है। कल मनोज तिवारी जी भी किसी हनुमान मंदिर में गए थे, मैंने तो मजाक नहीं उड़ाया उनका। सबको जाना चाहिए हनुमान मंदिर, अच्छी बात है, शांति मिलती है मन को। मैं तो भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि सबका भला हो, bjp वालों का भी भला हो, आम आदमी पार्टी वालों का भी भला हो, भगवान जी सबको आशीर्वाद दें।
आखिरी मेरा सवाल आपसे ये है कि पिछली बार सड़सठ सीटें, इस बार क्या आकलन है, क्या आंतरिक सर्वे है आम आदमी पार्टी का, अरविंद केजरीवाल का? लगातार आप अपनी तमाम संगठन के साथ मीटिंग करते रहे,
मेरा, मैं तो जो जनता तय करेगी, जो निर्णय जनता करेगी, वो सर माथे पे।
कोई आकलन है, लगता है कि इससे पार जाएंगे?
आ, कुछ भी कहना मुश्किल है।